जय माता दी दोस्तों। दोस्तों, आज हम चन्द्र देव खाना नंबर आठ का वर्णन करेंगे, लेकिन उससे पहले गुरुदेव की वंदना। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर् साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। दोस्तों, आठवां घर पाताल का घर कहा गया है। आठवां घर शनि का हेडक्वार्टर है और मंगल की राशि पड़ती है, वृश्चिक राशि। 1942 की lalkitab में आठवें घर के चंद्र के बारे में कुछ विशेष बातें लिखी हैं। पहले मैं वो आपके साथ साझा करता हूँ। आठवें घर में चंद्र बेशक नीच का है, किंतु यहाँ चंद्रमा को किस्मत जगाने वाला ग्रह और ऊपर की आमदनी के लिए इसका असर शुभ होता है। यदि ऐसे व्यक्ति के घर में छत के नीचे का कुआं हो तो ये व्यक्ति की औलाद पे बुरा असर करता है। उन्नीस सौ बावन की lalkitab में आठवें घर के चंद्रमा को मुर्दा माता या जला हुआ दूध कहकर पुकारा गया है। लेकिन यदि बृहस्पति और शनि जातक के दूसरे घर में हो तो फिर चंद्रमा का फल शुभ हो जाता है। चंद्र आठ के समय यदि बुध शुभ हो, यानी बुध कुंडली के छठे घर में या अपनी राशि में हो, तो व्यक्ति की आयु लंबी होगी। यहाँ चंद्र के समय यदि सूर्य या शुक्र में से भी कोई भी ग्रह शुभ स्थिति में बैठा हो तो फिर ऐसा चंद्रमा उल्टी गंगा बन के व्यक्ति को तार देगा, यानी कि शुभ असर देगा। चंद्र आठ के समय बुध दूसरे घर में हो, बृहस्पति नौवें या बारहवें में हो, तो व्यक्ति के माता-पिता दोनों की उम्र लंबी होगी और चंद्र का फल भी शुभ हो, होगा। यहाँ बैठा हुआ चंद्रमा व्यक्ति की औलाद पर कोई बुरा असर नहीं देता है, उसका लड़का अवश्य पैदा होता है। यदि उसके जद्दी मकान के पास कुआं या तालाब हो तो ये उसके मंदे भाग्य की निशानी होगी। जब खाना नंबर तीन या चार में कोई शुभ सॉरी अशुभ ग्रह हो तो माता-पिता से संबंध, जद्दी जायदाद और औलाद पर चंद्र आठ का बुरा असर पड़ता है। यदि यहाँ चंद्र के समय शुक्र मंदा हो तो फिर व्यक्ति कैरेक्टरलेस औरतों से संबंध रखेगा तो वो बर्बाद हो जाएगा। जब बुध नंबर चार या बारह में हो, शनि व राहु बारह में हो तो व्यक्ति की जो नेत्र ज्योति है उस पर बुरा असर पड़ता है और औलाद पर भी बुरा असर पड़ता है। इसके लिए उपाय बताया गया नाक छेदन करवाना। नाक छेदन करवाने से ये बुरे असर समाप्त होते हैं। यहाँ बैठे चंद्रमा के अशुभ होने का पहला चिन्ह ये होगा कि जातक के शरीर में महसूस करने की ताकत कम हो जाती है। यहाँ बैठा हुआ चंद्रमा अगर औलाद पर बुरा असर दे रहा है तो शमशान भूमि के अंदर के कुएँ का पानी अपने घर में रखना शुभ असर करता है। ऐसे ही यदि बुजुर्गों के नाम पर दान ना करे, श्राद्ध कर्म ना करे ऐसा व्यक्ति, तो ऐसे व्यक्ति को दमे या मिर्गी की बीमारी भी हो सकती है और उस व्यक्ति का लड़का पैदा नहीं होता। तो ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि अपने पितृक्रम श्राद्ध वगैरह करते रहना चाहिए पूरी श्रद्धा के साथ। बुजुर्गों के पाँव छूना और उनके पैरों को पानी से धोना, ये व्यक्ति की खुद की उम्र के लिए शुभ फल देगा। यदि ऐसा व्यक्ति जेवरात यानी कि ज्वेलरी के काम करे तो उसमें बरकत नहीं होती, उसे मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। यहाँ चंद्र के अशुभ असर को दूर करने के लिए घर में चंद्र की चीज़ें रखना शुभ फल देगा, यानी घर में चांदी, चावल और चंद्र की चीज़ें रखने से चंद्रमा का फल शुभ होगा। तो दोस्तों, हमने वर्णन में ही काफ़ी सारे उपायों का जिक्र किया है, साथ के साथ जहाँ जिस प्रकार का उपाय किया जाना चाहिए। फिर भी एक बार मैं रिवाइज़ करता हूँ। नंबर एक, मंदिर में चने की दाल चढ़ाने से चंद्र का फल अच्छा होगा। नंबर दो, दूध या चावल का दान भी कर सकते हैं। नंबर तीन, अपनी माता से चांदी और चावल लेकर उनको एक चांदी के डिब्बे में संभाल कर रखें, इससे चंद्रमा का फल शुभ होगा। गलत प्रकार की स्त्रियों के प्रेम के फेर में ना पड़े, चंद्रमा की चीज़ों को इकट्ठा करें और अपनी माता का आशीर्वाद हमेशा लेता रहे। तो इस प्रकार से हम चंद्रमा आठ के अच्छे फलों को प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों की मदद करेगी और ऐसी ही वीडियोस लेकर आता रहूँगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका अपना चैनल है। जय माता दी, धन्यवाद।